हेलो गाइस तुम्हें सोफिया प्रसंटर से आपके लिए कैमिस्ट्री की एक और नहीं वीडियो के साथ में तो यहां पर हम बढ़ रहे हैं फॉर्मल चार्ज के बारे में फॉर्मल चार्ज क्या होता है फॉर्मल चार्ज का फॉर्मला वो पूरा मैं आपको लास्ट वाली वीडियो के अंदर एकस्पांड कर चुकी हूँ बट यहां पर मैंने सिंप्ली मैथेमेटिकल फॉर्मला लिखा वा है फॉर्मल चार्ज का सीए फिजिकल स्टू एकस माइनस वाई प्लस जैड बाई टू आपको बेसिकली इस फॉर्मले के अंदर एकस क्या है वाई क्या है और जैड क्या है यह अगर मालूम है तो आप इजिली फॉर्मल चार्ज निकाल सकते हैं तो पहले ही मैं आपको बता चुकी हूँ तो यह तीन आपको इलेक्ट्रों से यहाँ पर याद रखना है जिसके बेसिस पर आप फॉर्मल चार्ज निकाल रहे हैं सकते हैं तो पहला ही कुश्चन बूचा जा रहा है कि calculate the formal charge of each oxygen atom of O3 molecule ओजोन के अंदर आपको तीनों oxygen के लिए formal charge को fine करना है तो आप किस तरीके से fine करेंगे देखिए सबसे पहले तो आपको ozone का leavis structure बनाना पड़ेगा कि without leavis structure आप formal charge नहीं निकाल सकते तो ozone की अगर हम बात करें तो यह पहला oxygen यह दूसरा oxygen और यह तीसरा oxygen हर oxygen के पास में कितने number of electrons रहते हैं 6 electrons रहते हैं तो 6 electrons अबसे पहले इस oxygen की यह पर बात कर लेते हैं तो माल लिजिए 2 electrons इदर share हुए बज गए 4 इसके अगर हम बात कर लें तो माल लिजिए 2 electrons इदर share हो गए बज गए 4 और इसके अगर बात करेंगे तो इसके पास में पूरे electrons कितने रहेंगे 6 ठीके अब अगर देखा जाए तो यह वाले oxygen का octet हो गया complete 1 2 3 4 5 6 ठीके 7 8 इस oxygen के अगर बात करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 इसका भी complete बट इस oxygen का octet अभी भी complete नहीं हुआ है तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा यह वाला oxygen और यह वाले oxygen के बीच में कैसी bonding हो जाएगी multiple bonding हो जाएगी और multiple bonding के लिए हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर जो lone pair of electron है उसको multiple bond में convert करवाना पड़ेगा तो यहाँ पर आपका आजाएगा two electrons और आ जाएगे अब अगर देखा जाए तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं one two three four five six seven eight यहाँ पर इस oxygen की अगर बात करें तो one two three four five six seven eight और इस oxygen की बात कर रहे हैं तो इसके पास में भी eight electrons हैं तो हम इसको एक तरह से और represent कर लेते हैं oxygen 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 यहाँ पर आ गया double bond यहाँ पर बचे two lone pair of electron यहाँ पर one lone pair of electron यहाँ पर single bond और six electron ठीक है कोश्चन आपसे बूछ रहा है कि आपको क्या करना है हर oxygen का formal charge निकालना है तो मैं यहाँ पर तीन oxygen है इसको number one दे देती हूँ इसको number two और इसको दे देरी हूँ number three clear that सबसे पहले वाले oxygen को लेते हैं formal charge on first oxygen atom first oxygen पर formal charge की value निकालते हैं cf is equals to formula हमारा होगा x minus y plus z by two यह formula होता है cf as it is x का मतलब total number of valence electron तो oxygen के पास में आखरी shell में कितने number of valence electron होते हैं six होते हैं तो x की जगह पे क्या जाएगा x की जगह पे six minus sign as it is ठीक है minus sign हो जाएगा as it is y y का मतलब क्या होगा y का मतलब unshared electron मतलब की ऐसे electron जिनकी sharing नहीं हुई है तो ऐसे electrons आप देख सकते हैं जिनकी sharing नहीं हुई है कितने हैं oxygen के पास में पहले वाले oxygen के पास में one two three four तो y की जगह पे क्या जाएगा four आजाएगा plus sign as it is ठीक है z by two z by two z का मतलब होगा shared electron तो इस oxygen ने कितने electron की sharing करी वी है कितने electrons ऐसे हैं इसके पास में जो shared है तो double bond का मतलब क्या होता है four electron देखिए shared electron है shared electron कितने है four है तो यहाँ पर भी आजाएगा four तो four by two calculate कर लेते हैं two one's are two two two's are four four or two कितना हो जाएगा six और six में से six चला जाएगा तो formal charge कितना आगिया formal charge आगिया zero तो first वाला जो हमारा oxygen atom है उसके उपर formal charge कितना रहता है zero रहता है ठीक है फिर second oxygen की बात करते हैं तो formal charge on second oxygen same formula apply करेंगे x minus y plus z by two same formula ठीक है तो cf is equals to हो जाएगा x का मतलब total number of valence electron oxygen के पास में total number of valence electron कितने होंगे six minus sign as it is y का मतलब होगा unshared electron ऐसे electron जो shared नहीं हुए है तो oxygen के पास में second वाले oxygen के पास में कितने electron ऐसे हैं जो shared नहीं हुए है two electrons हैं तो यहाँ पर आ जाएगा two plus sign as it is z का मतलब होगा shared electron ऐसे electron जिनोंने sharing करी है और जो shared हुए है तो ऐसे electron कितने हैं देखिए इस oxygen के बास में 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 हैं तो 6 by 2 2 ones are 2, 2 threes are 6 3 और 2 कितना हो जाएगा 5 और 6 minus 5 कितना हो जाएगा 1 तो यहाँ पर second वाले oxygen पर formal charge कितना आया है formal charge आया है 1 third की हम बात करते है formal charge on third oxygen formal charge on third oxygen ठीक है formal charge का formula होगा CF CF is a curse 2 हो जाएगा X minus Y plus Z by 2 ठीक है तो यहाँ पर अगर हम value put on करेंगे देखिए CF is a curse 2 X मतलब total number of valence electron oxygen के पास में total number of valence electron है 6 minus sign as it is Y की value के अगर हम बात करें तो Y का मतलब हो जाएगा unshared electron ऐसे electron जिन्होंने sharing नहीं की है तो ऐसे electron कितने है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहाँ पर आजाएगा 6 plus Z का मतलब shared electron तो इस oxygen ने केवल 2 ही electron की sharing करी है तो यहाँ पर आजाएगा कैंसल करते हैं तो यहाँ पर 0 कर देते हैं जो गलत हो जाते है तो 2 से 2 जब कैंसल होगा तो यहाँ बचे का 1 6 और 1 कितना हो जाएगा 7 7 में से 6 किया बचा 1 और 1 का एगा minus का तो थार्ड ऑक्सीजन के ऊपर formal charge कितना रहेगा 3rd oxygen के उपर formal charge रहेगा minus 1 पहले बाले oxygen के बात करें तो formal charge हो गया zero 2nd oxygen के बात करें तो formal charge हो गया one और 3rd oxygen के अगर हम बात कर रहे हैं तो formal charge की value कितनी है minus one है ठीक ہے clear तो यह हमने किया ozone के ऊपर O3 मतलब ozone के ऊपर जो oxygen atom रहते हैं है ठीक है और नेक्स वीडियो में आपको और कुछ एक्जामबल्स करवाने वाली हूं तो इसी तरह से जुड़े रहे हमारे साथ में आप वीडियो को लाइक करते रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू